So, hello दोस्तों, नमस्कार, investment process में आज सभी का दिल से बहुत-बहुत सोगत है So, उस वीडियो में हम बात करेंगे particular 3 stock के बारे में जिनमें आज के दिन काफी सारे important news इनकल के आचुका है So, उस stock में से कोई भी stock आप लोगों के पास है किसी भी level पे तो ये वीडियो के लिए बहुत ही important होने वाला है So, सबसे पहले हम बात करेंगे Dixon Technology Limited के बारे So, Dixon Tech में आज के दिन एक important news इनकल के आचुका है So, उस news के उपर जाने से पहले अगर हम stock की कुछ performance के बात करें जैसे के Thursday के दिन So, Thursday के दिन इन stock में हमें थोड़ा बात positive वीडियो देखने के बात करें लगबग 2% की तेजी पिछले पास दिंग के प्रफवेंस के बात करें तो 2,5% की और अगर हम पिछले एक मन्त की बात करें तो आपको लगबग 3-4% के आथपा तेजी देखने को मिल जागा और अगर हम पिछले 6 मंत की बात करें important चीज़ 6 मंत में देखो के बहुत बड़े आमें नोस डाइब आपको गिरावाट देखने को मिलेगा और इस गिरावाट के पीछे का रिजन भी आपको पता है कि कंपनी के नंबर पिछली बार जो कंपनी नंबर देखा थे बाके बह management के साथ से हमें और बहुत बड़े तरकाल लागते हों देखने को मिले जिनके चलते stock में जो सिर्फ 10-12% गिरावाट होना जाए था और 7% उन्हीं चीज़ों के चलते उस commentary के चलते हमें वह गिरावाट देखने को मिले उसके बाद आप देख पारंगे उसके बाद जो 3000 के चीज़े stock ने closing दिया पिछले तीन मंत पहले अब वह stock 3000 के लेवल को ब्रेक नहीं कर पा रहें दो तेने बार उसके ब्रेक भी किया लेकिन उस लेवल को sustain नहीं कर पा रहें के बात करें एक इंपोर्टेन न्यूज हमें आते होए देखिन को मिल रहें और वो नीज दुस्तों कमपणी के शेरहूनिंग पैटर बहुत ही इंपोर्टेन रहता है खासकर गे उन कमपणी के लिए जो कमपणी नंबर कंसेंटन सी खराब दिखा रहे है जिन stock में टॉप से 50 पससे गिरावाट हो और वो नंबर के चलते गिरावाट हो एसके चलते इसको फोकस में जरूर रखना होता है तो क्या प्रमोटर ने कोई वो 105% से ज़्यादा stake हमें FIS बेस्ते होगे देखने को मिला और उसके अगेंस में अगर आप देखोगे तो DS, DS हमें इन स्टॉक में बहुत ही ज्यादा बुलिशनेस होते होगे देखने को मिला है पहले 8% थे 22 जून में उसके बाद सीधा 18% उसके बाद लगबग 19% के आपास इस बार लगबग आप बोस होता है कि 4% हमें इस बार भी बाइंग करते होगे देखने को मिला है तो नो डाउट किसी भी कमपणी में अगर DS का अगर अच्छे का से हमें होल्डिंग देखने को मिला तो लगाता है वह होल्डिंग हमें इंक्रीज करता है तो उससे पॉजिरी पॉइंट ही बहुत बड़े पॉजिरी पॉइंट दोस्तों गंसेर करना होता है क्योंकि जो टॉप लेबर से गरा है 50% और 50% कोई दोस्तों मतब यह टाइम पास के लिए नहीं गरा है 50% से ज़ादा 6200 पे चलने वाले श्टोक अभी आपको 3000 के नीचे भी ट्रेट करते होे देखने को यानि कि अल्मोस आ बोल से तो कि लगबग 50% से ज़ादा और इतने कोड़े confidence आता है कि इतनी गिरावाट में यह stock हमें losses दे रहे है कि stock को loss में continue करना से रहेगा तो बिलकुल आप continue करके चल से तो क्योंकि आप देख पाना कि DS ने जिस तरह सा अपना stake को increase किया मतलब 8% से पूसे 3-4 एक साल पहले थे उनके पास जैसे stock में गिरावाट होने से पैटर आपको इसमें भी आप देख पाना पिछली दो कौटर में आपको यह holding को मिले लगबग आप बो सकते हो कि इस बार भी इन्होंने लगबग सारे 3% का आप सारे 4% लगबग इस बार भी DS ने बाइंग कि है जो कि बहुत बड़े positive point है और DS में आपको बता है mutual fund भी आ जाता और mutual fund के पास हमारे public के पैसे होता है तो mutual fund अगर कोई ऐसे वैसे stock में पैसे लगा रहे तो बहुत ही research और बहुत ही सोच समझ कर वो लगाएगा इसका मतलब यह निकि जाके मैं आपको यह बोलो कि आप दूसरे stock से पैसे निकालके अगर आपको loss और addiction में जाके आप average कर लो नीचे level पर ऐसा मैं बिलकुल भी नहीं बहुत हो कि DS ने बाइग कर तो जाके आप भी बाइग कर लो लेकिन एक parameter होते किसी भी company अगर DS और FS के holding increase होता है तो उसे एक बहुत बड़े positive point माना जाता है क्योंकि company के बार में maximum किसे को पता होता है तो company के owner यान के promoter उसके बाद अगर किसे को बता होता है तो DS और FS क्योंकि उनके पास बहुत बड़े research team होता है उनके बहुत जादा data होता है हम उतने research नहीं कर पाएंगे जितन और FS और DS research कर पाते हैं तो वो अगर किसी stock में investment करता है वो भी अच्छे का से aggressively और consistency तो उसे हमें एक बहुत बड़े positive point consider करते है और हाली में आपने एक news भी देखा होगा साइज जन्मरी मन्त में ये news दाया था कि आने वाटटा में expert करके चल रहे है कि आप देख पर एक ला के main core business है कौन segment है और भी CCTV DVRG और भी बहुत साइच चीज़ों हम इसके योगदान देखने को मिल जाते हैं लेकिन स्मार्ट फोन के अगर हम बात कहें तो इसमें हम एक अच्छे कासी इस company के योगदान देखने को मिल जाते हैं लेकिन पिछली बार जो company ने नमबर दिखा है बाके बहुत एक खराब नमबर था और मेरी बताने से कुछ नहीं होगा तो आपने देखा भी होगा किस तरह से बाज़र ने उसको नेगडिव में साय ने एप्रिशेट किया है आप देख पारंगे तीन हजर आर्सों में चलने वाले sales 2400 तक आते हो देखने को याली quarterly धून क्या इस बार कंपणी के नमबर में थोड़ा वहाँ कमबैक आएगा कि कंपणी दुबादा से अपना जो 3000 के लेवर है कि उसको अचीव कर पाएगा क्योंकि अगर कंपणी को याली बिस परफॉकस में दिखाने तो एट्लिस को 3000 को पर तो sales दिखाने ही पड़ेंगे तब ही कंपणी एक अच्छे आसे डीसिंट नमबर उसको माना जाएगा बाजर भी उस नमबर को कर सकता है तीजी के साइड में तो प्लीज इस बार के नमबर आप ज़रूर फोकस में राखना और जिन्होंने टॉप भाई के उनके सिर्फ इतना ही काया चुपा सिर्फ होल्ड करो और कंट्रीनों जिन्होंने यहां पर भाई के 500 के स्टॉक धायश होता काया था तीन साल कोई भी रिटन नहीं दे था नेगिटीव में रिटन 30-40% के जिन्होंने लॉस पर बेस दे आज वो रिग्रेट कर रहा है अगर होल्ड भी कर लेते तो उनके पास अभी भी 50% बयात अभी अच्छा सी ऐखांए जब ब्रोफेट नेगें को सब्सक्राइब करना अच्छा करना कर सकते हो तो थोड़ा सा में इस पॉइंट को कबर कर लेते आपको बता है बहुत अच्छे कासे रैली देने के बाद इस पहले भी बहुत बार ब्रेक किये अगर आप इस स्टोक के मैस्मम डेटा को देखोगे तो यहां पे बार गिरावट हो चलो यह तो कोवीड हो गया नॉर्मल गिरावट एक बार दो बार अब तीन बार दो तीन बार ऐसे गिरावट हो और हजार हजार के थाजन के नीचे बार बले इसने क्लोजिंग दिया था लेकिन ज्यादा देज तक स्टोक नीचे रहा नहीं उसके बाद सड़नली सिर्प उससिप कुछी दिनों के अंदर मंद नहीं कुछ दिनों के अंदर ही स्टोक ने कम बैक है और एक अल्टाइम है अचीब किया जब भी स्टोक में एक अच्छा कसे गिरावट हो और इस बाद जो स्टोक ने ब्रेकावट दिया वह थाजन के नीचे और उसके नीचे काफी टाइम सामें क्लोज मतब सस्टेन करते हो देखने को जो कि यह चांसे से अगर कमपणी के नंबर इस बाद थोड़ा सा खराब आता है बाजे के साफ से नहीं आता है तो इतना रिटरन दी है चार्चा साल में तो स्टोक 35 पसें गिरा वट हो तो इसका मतब यह और नहीं गिल सकता है स्टोक सारे 800 तक भी आत देखने को मिल सकता है जो कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ मैं इतना ही काना चुका हूँ जिनके पास बी कमपणी बहुत ही शांदर कमपणी इसका मंदर यह है कि कमपणी गिरेगा नहीं कमपणी की बीदान में Frog T जब तक Q4 के नमबर ना आए, तब तक के लिए maximum investment मत करना, अगर आपको investment करना ही है, तो 10,000 अगर आपको investment करना ही है, तो सिफ 5,000 अभी investment करें, बागी Q4 के नमबर देखने के बाद, नमबर कैसी भी है, long time पिले company अच्छे ही है, then next stock है, तो इस तो एक बहुत ही बड़े fantastic company है, जब से ये company listing हुआ, 2022 June में, एक साल भी नहीं है company को, अब बोसे तो एक फ्लैर्टी पॉपमेस चाहता है, बोसे तो, लेकिन सबसे important चीज़, 1000 के लिए पर stock में trade करते हैं, company 3 मंद के बीच में, company पिछली बार quarterthin में अच्छे नमबर दिखा है, उसके बाद company ने दो new biotica में open करते हैं, एक उरिष्य में, और एक सिलिगुरी में, साथ सा से रहूनी पैटर में अगर आप देखोगे, तो डियाज ने अपना श्रीक इनकीज और इनकीज करते हैं, साहत से company की इजभार की number अच्छे आपको आते हैं, तो बिलाए नहीं जाके निमेश मत करना, नमबर द अच्छे आते हैं, तो छोटा सा quantity आप इन में, फ्रेजबाइं करने के बारे में बिचार करते हैं, तो क्योंकि company बहुत ही risky है, then next talk है हमारा, so वीडियो ते में डाउट है, कमें सिर्व में पूसलतों मिलते हैं, ऐसे ही इन टिशनी विएकों साथ तब तक के लिए बाएब, करते हैं, प्रेजी आते हैं, अग् exatamente।